इस वीडियो लेचर के अंदर हम further sketch tools, geometric relations, dimensions relations tools के बारे में पढ़ेंगे और सबसे पहले हम start करेंगे fillet demand के साथ fillet demand जो है आपको sketch tab के अंदर ही available है जो अभी gray out है त्यूंकि हमने कोई भी sketch जो है वो नहीं बनाया जिसके अंदर हमने fillet add देनी है सबसे पहले यहां पे front plane select कर लेता हूँ then stretch पे click करेंगे और यह editing mode में open हो जाएगी आपकी drawing then मैं यहां पे एक center rectangle लेता हूँ और मैं यहां पे एक rectangle जो है वो ड्राटा देता हूँ like this अब मुझे यहां पे fillet जो है इस तो यह four sides प्योपर apply करनी है so उसके साथ साथ मैं यहां पे couple of dimensions पहले add कर लेता हूँ like this side का मेरे पास distance जो है वो 100 mm है और इस side का distance मेरे पास 85 mm है okay next अब मुझे यहां पे fillet apply करनी हो यह देखें fillet की command जो है वो मेरे पास active हो शुक्री है so simple मैं इस पे click करूँगा तो यहां पे देखें मेरे पास fillet और chamfer दोनो demands available है तो पहले हम fillet की demand को पढ़ेंगे मैं simply इस पे click करूँगा fillet की demand जो है मेरी property manager के अंदर यहां पे open हो जाएगी और message आ जाएगा select a sketch, vertex और entities to fillet तो आप वो sketch जिसके ओपर आपने fillet apply करनी है उस्टे लिए वर्टेस या entities को select करें so that fillet operation जो है वो accomplished हिया जा सके तो entities to fillet के अंदर मैं यहां पे इन दो size को select करता हूँ तो आप देखें यहां पे orange line के साथ यह एक fillet बनती हुई show हो रही है by default जो required parameter के अंदर 10 mm to units add थे तो यह 10 mm radius to fillet जो है यहां पे add हो जाएगी further यहां पे अब अगर आप इस green checkbox पे इस green check mark पे click कर देंगे तो यह fillet की command exit हो जाएगी और यहां पे fillet add हो जाएगी पर अगर आपने fillet continue करने है add this side add this side and this side too तो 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 आप अपनी selection continue करने like this और आप one by one अपनी four sides को select करने और then आप ती filler जो है incomplete four corners के उपर 10 mm के radius की add हो जाएगी और आप इस distance को increase करना चाहें या decrease करना चाहें तो आप वो भी कर सकते हैं like मैंने 12 mm के radius add कर दिया then मेरे पास है keep constraint corner मतलग कि यह जो मेरे corners है constraint उसको वो यहां पे keep उसको sketch को keep रखेगा और dimension each fillet पे भी click कर देंगे इसके साथ साथ dimension भी add हो जाएगी automatically फिलाल इसको check marks पे click करते हैं और यह देखें कि मेरी dimension जो है वो add होडी और यह फिलट यहां पे apply हो चुकी है let's undo it मैं इसको एक दफाँ अगें undo करता हूं और मैं again आप यहां पे fillet add करूंगा लेकिन this time मैं इन दोनों options को check box को uncheck कर देता हूं और rotate दून और यह देखें यहां पे यह option जो है मेरी add or refiller की okay तो इस पे साथ ही हम 8 और पार्ट यहां पे open करते हैं इसको पहले exit कर लेते हैं यह मेरे पास 8 पार्ट है और अब हम यहां पे कुछ फर्दर filler की activities जो है वो perform करेंगे तो again मैं यहां पे filler की demand select करता हूं और यहां पे select करूँगा और यह देखें filler add हो जाएगी और then जो इसका required parameter है जो distance आप यहां पे बताएंगे let's say 14 units तो यह 14 units की filler जो है यहां पे add हो जाएगी और इसको मैं check कर देता हूं और यह देखें साथ ही मेरी filler जो है वो add हो देए इसी तरह से अगर आप filler के बाद chamfer को add करना चाहते हैं तो आप chamfer भी add कर सकते हैं chamfer को आप multiple way से add कर सकते हैं इसी filler के पैनल के नीचे आपको under the filler panel आपको chamfer की command अवेलेबल है और यहां पे मेरे पास chamfer के दो parameters अवेलेबल है like angle distance और distance distance angle distance का मतलब यह है कि आपने 8 जो length होगी chamfer की वो define करनी है और इसे साथ आपने angle जो है वो define करना है अगर आप इसी second type distance distance select करेंगे और आपने both side के लिए chamfer का x और y का distance जो है वो add करना है और इस distance बेसिस पे आपके chamfer के distance लेंथ जो है वो auto calculate होगी solar university environment में और मैं 18 distance कर दूम रहा है और मुझे यही parameter define करना परहेगा distance जो automatically both side x और y के लिए use होगा चले पहले angle distance की option के साथ start करते हैं और मैं यहां पर इस point पर click करता हूँ और then मैं इस point पर click करता हूँ और इसके साथ ही जो required parameters यहां पर given थे उसके साथ 10 units और 45 के angle के साथ chamfer जो है वो add हो दिया पर्दर अगर मैं इस distance को change करना चाहूँ let's say 14 और इसको मैं यहां से 50 कर देता हूँ और undo कर दे दे तो जहार है वो undo हो जाएगा अब जब मैं यहां पर select करूंगा तो जो parameters मैंने यहां पर define किये और उसके साथ यहां पर chamfer जो है वो add हो जाएगा अगर अगर आप इन parameters को change करना चाहरे है तो इसको आप पहले undo कर दे और then again आप जो भी required parameters यहां पर add करेंगे और then आप जिन sides को select करेंगे उस side के साथ वो distance और वाइड हो जाएगा और वो chamfer add हो जाएगा moreover देखेंगे अगर मैं इस side पर पहले click करता हूं और then this side पर करता हूं तो dimension आप इस ताहां से महिएड हो तो इस sketch जो है वो open किया है drying environment में अपने और अब मैं यहां पर further chamfer टी जो other type थी उसको use करूंगा तो मैं यहां पर distance distance टी जो type है इसको select कर लाता हूं सबसे पहले और अब मैं यहां पर distance जो है वो specify करता हूं let's say 8 side का मेरा distance 12 है और second side का distance distance जो है मेरे पास 14 है जो कि uneven है अब जिस side को मैं पहले select करूंगा उस side पर distance 1 जो है वो 12 हो रहा और other side के लिए 14 होना जैसा कि यहां पर mention है d1 and d2 तो मैंने इस side को पहले select किया है तो यह में पास d1 है और यह side मैंने second select किया तो यह side मेरे पास d2 है और यहां पर देखे मेरा distance जो है 12 और 14 जो आपने define किये थे वह यहां पर add हो जाएडा chamfer का same is the way let's say कि मैं आप equal distance पर click करता हूं और मैं आप बोथ side में जिस भी side को पहले select करूंगा no matter what both side पर distance जो हो equal add हो और इस्ते साथ ही यहां पर देखे एट chain जो है वो आपको show हो रही है देखे साथ तो यहां पर linkage जो है वो add हुई है बेसी तरही सोल इंवरस्टी इस dimension ते अंदर ही टोल जाए है ओके तो ने स्टर आपने यह और शेंफर डाट रहना let's say मैं यहां पर शेंफर डाट रता हूं यहां पर शेंफर डाट रता हूं यह साइपे 12 है 15 ती दिमेंशन आट रहा हूं यह साइप मेरा पास्त वन है और यह साइप यह और यह बोट साइप और यह मेरा पास्त 10 ओर 14 ती अगें हैपर जो है वो add हो जाएप So it's all about how you can add the fillet and chamfer in your stretch environment आप इस तरह से अपने stretching के अंदर stretch environment में fillet और chamfer को add कर सकते हैं Okay, तो next अब जो हम command double करने लगे हैं solidverse के environment में उसका नाम है offset entities Offset की command आपके objects के address उसकी offset करने के लिए जो भी required distance आप बताएं लिए उसका offset image जो है वो created करती है और ये close और unclosed दोनो type of sketch के लिए used री जाती है Like मैं offset entities पे click करूना under the sketch tab यहाँ पे मेरे पास property manager के अंदर offset entities की command active हो जाएगी अब यहाँ पे मेरे पास multiple options जो है वो available है सबसे पहले मेरे पास parameter के अंदर distance जो है वो driven है यह distance basically आपका एक sketch का दूसरे sketch दे साथ distance को shorter एगा Let's say कि मैं आपने इस line को select करता हूँ तो यहाँ पे देखे मेरे पास 10 mm के यहाँ एक all line जो है इसी line का offset यहाँ पे add हो जाएगा आप इस distance को इन buttons के through add, increase और decrease भी कर सकते है और उसी का preview आपको यहाँ पे show हो जाएगा Okay, तो next अगर आप again click करेंगे जिस भी side पे उस side पे उसका offset image जो है वो add हो जाएगा Like, अब मैं अटर इसको इस side पे click करता हूँ और यहाँ पे देखे offset image जो है वो add हो जाएगा Same इता दे, for this side let's say कि मैं offset image पे जाता हूँ और इस line पे click करता हूँ और यहाँ पे इसका offset image जो है वो इस inner side पे अभी by default add हो है अटर मैं इस reverse button पे click करूँ रख तो यह जो image हो रहा इस line का वो इसका outside जो है वो add हो जाएगा सिंपल इस setboards पे click करने से आप इसे direction जो है offset direction वो change कर सकते है नेस्ट अब मेरे पास यह एक close object है और मुझे इसका complete offset अरर करना है तो मुझे one by one in सब sides को select करना पड़ेगा बट बेहतर है कि आप यहाँ पे select change का जो मेरे पास option है इसपे click करने इससी क्या होड़ा SOLIDWORKS automatically complete change जो है इस close sketch वो select कर लेगा और इसका offset जो है वो create कर देगा like this same is the case for the circle आप circle जो है जो offset distance है वो define कर सकते है और moreover जो inside circle है let's say अगर मैं इसको bi-directional टर देता हूँ आप देठे मेरा इस circle के inside और outside both side जो है offset entities जो है वो create हो जाए जी और अगर मैं base geometry को construction कर देता हूँ इससे क्या होड़ा थे जो inner मेरा sketch था जो मेरी base geometry थी जिसकी help से मैंने offset entities create की है वो मेरी construction line में convert हो जाएगी like this अब देकर जो base geometry है वो मेरी construction line में convert हो रही है और remaining मेरे पास to inside और outside offset जो है वो add हो गया same order मैं let's say this open art to select करता हूँ यहां पे भी base geometry to let's say मैंने construction में convert करना है और अगर मैं इस geometry to close करना चाहूँ तो मैं close भी कर सकता हूँ in that case आपको steps end के check mark पे click करना है यहां पे मेरे पास दो type of options available like arts और like lines line से इसका preview आपको तुछ इस तरह से show order और art करने से आपके पास its slot जो है वो बन जाएगी तो थिमने previous lectures के अंदर slots और उसकी different types को तो आप slots को इस तरह से भी design कर सकते हैं और इसको मैं audit होड़ा तो यहां पे देखे मेरे पास hc shape की एक offset entity जाब हो create होड़ी है that's it is this and this side okay अब मैं again offset entities पे जाऊंगा और मैं इस object प्रस्लेक्ट होड़ा यह देखे यहां पे मेरे पास it's straights load जाब और मैं line slide कर दूँ रहा यहां पे distance line में आ जाएगा next मेरे पास यहां पे add dimension और भी checkbox available है अब मैं इसपे click कर दूँ रहा तो offset entities ते साथ-साथ मुझे इस्ती dimension जो है वो भी add हो जाएगी like this so you can do आप जो भी required आपके पास options available हो आप उनको यूज करते हुवे इसके साथ इसकी dimensions जो है वो भी add कर सकते हैं और मैं यहां पे again एक दफ़ा offset इसके लिए create करता हूँ और मैं इसके बाइंट्रेशनल को uncheck कर देता हूँ और यहां पे adder मैं offset geometry को construction बनाना चाहा रहा हूँ तो यह देखें यह जो मेरी offset की shape है यह अब मेरी construction में convert हो जाएगी और जो main base geometry है वो as it is ही रहेगी like this अब जो मेरा offset create हुआ है वो मेरे पास construction line में convert होगी और base geometry as it is रहेगी इस तरहां से आप offset entities multiple offset entities जो है वो create रहते हैं either after sketch environment open है यहां फिर आपका sketch environment close है और उसके साथ साथ आप further flexibility भी available है like how you can add the dimension, how you can close the sketch and so on okay next हमारे पास जो command है उसका name है convert entities और convert entities का purpose क्या है उसको हम देखेंगे इस purpose के लिए मैं यहां पे 8 object जो है वो open करूँगा और अब मुझे यहां पे कुछ extrusion जो है वो turn नहीं है तो सबसे पहले तो मुझे यहां पे sketch add करना पड़ेगा like मैंने इस surface पे click करूँ और मैं circularly demand flag करूँ और यहां पे मैंने eight circle इसी dimension ता इसी distance ता इसी radius ता एड़ दिया features पे दिया student पे दिया और मैंने यहां पे student जो है वो add कर दी like this अगर आपने इस तरह से part को बनाना है तो आपको again sketch को build eternity, define eternity जूरत नहीं है खाओ, मैं इसको rollback करता हूँ और अब मैं यहां पे auto sketch जो है वो define to do in that case आपको sketch to demands में convert entities की option जो है वो available है, इस purpose के लिए आप सबसे पहले उस surface तो select करें जिस tree ओपर आपने sketch to add turn है और then आप इसको editing mode में on ड़ने, अब यह मेरा sketch जो है वो editing environment में open है और आप मैं simple convert entities पे click करणूना और जिस entities को मुझे convert करना है, मुझे उसको select करना लाइग दिस मुझे इस sketch को convert करना है entities के अंदर, और simple check करनूना और यहां पे देखे मेरा sketch जो है वो, उसका बिल्कुल एक image जो है, एक topic जो है वो, यहां पे इस plane यो पर convert हो जाएगी, then मैं features में जाओं रहां और इसको एस्टूरियन जो है required, एस्टूरियन जितने भी आपको required है वो यहां पे add कर दें या अपनी dimension के साथ और यह देखे मेरा sketch जो हो जाएगा अब इसका फाइदा यह है, अगर in case मेरा जो inner sketch है, इसमें कोई भी changes होगी, तो मेरा other sketch है उसमें भी auto changes आपको show होगी लाइक यह देखे, अगर initial देखे हैं तो हमारा sketch कुछ इस तरह से है अगर हम इस sketch को let's say edit करें और मैं इसको normal view में लेटर आओ, और यह distance में पास 0.4 है, let's change it to 0.6 इसको मैंने close दिया और then मैं इस rollback part को again यहां पे यह देखे आपको अब दोनो sketch two dimensions को change करने की जूरत नहीं पड़ेगी, क्यों क्योंकि आपने इस sketch को बिल्किल उस sketch के साथ link किया हुआ है through convert entity, जो भी eight dimension में change होगी other part में automatically changes जो है वो आपको show हो जाएगी, this is start the design intent जो कि हमने previous lecture के अंदर cover गिया था, अब इसी दाना से आपको मैं एक और example explain करूंगा, convert entities की, आप convert entities को किसी other plane पे, किसी distance पे भी add कर से है, plane इस तरह से add करते हैं, जो यहां पे plane वान लिखा हुआ है जो कि बिल्कुल आपके top plane के parallel में एक plane के रिया हुआ है, at distance, some distance adds let's say, but plane add कर से करते हैं, हम later on future lesson के अंदर हम सीखेंगे कि हम plane को किस तना से add करते हैं, और किस तना से हम further plane की different variation जो है, किसी angle पे, किसी distance पे, किस तना से add करते हैं, तो हम आरे चलके lectures के अंदर इसको convert करेंगे, but for now, हमारा यह जो 8 object है, जो 8 part है हमने, is that, इसी 3 entities को यहां पे convert करना है, तो यहां पे distance जो है, वो exist करदा है, like this, यह देखेंगे आप, तो आप इस तरह से भी convert entities कर सकते हैं, it doesn't mean कि आप उसी object पी created, like यह देखें, मैं sketch को editing mode में उंटर दाँ, और convert entities पे जियाओ, यह देखें, convert entities के थूर यह sketch add हो दिया, like this, जो कि उसी surface पे add हुगा, let's say कि मुझे उसको इस plane 1 के उपर भी add है, जिसना distance 150 mm units है, मैं पहले उस surface को उस plane को select करूंगा, जिसके उपर मुझे convert entities टरनी है, and then मुझे उसको editing mode में on करना है, और then मैं convert entities पे click करूंगा, और then मुझे अपने उस sketch को select करना है, तो आप यहाँ पे this pull down arrow पे click करके, अपने उस sketch को भी select कर सकते है, like this, ठीक हो गया, and then simply आप ok पे click करें और यह देखें, आपका sketch है वो as it is यहाँ पे, वो convert हो चुका है, using the convert entities tool command, so in this way, how you can add the convert entities in the solidverse environment, वो हमने this lecture के अंदर सीखा है, और उसके साथ साथ हमने यहाँ पे fillet किस तरह से add करते हैं, chamfer किस तरह से add करते हैं, offset entities को आप किस तरह से add कर सकते हैं, उसको हमने this lecture के अंदर टोगर किया है, thank you. किस तरह से तरह सेफिखे पे, जबस्थथचिब चुका है, किस तरह सकते हैं, झाल झाल